हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा haryana board Class 12 mathematics का Question Paper Design 2023-24 के सेशन के लिए। इस वीडियो में हम जानेंगे कि कौन सा चैप्टर कितने नंबर का आएगा और साथ में किस टाइप के क्वेश्चन कितने आएंगे। शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL Chapter. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आपको क्लास ट्वेल्थ के किसी भी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या मॉडल पेपर सॉल्यूशन की वीडियो देखनी है, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से देख सकते हो। उसके अलावा अगर आपको जो है एक वेबसाइट बता देता हूँ जो आपके बहुत काम आएगी। गूगल पर जाना और सर्च करना cclchapter.com। इस वेबसाइट पर आपको haryana board Class 12 का सारा स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। Old question paper, model papers with answer key, question paper design, syllabus, सब कुछ जो आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके साथ में हमने इस वेबसाइट पर अब की बार शॉप का एक सेक्शन ऐड किया हुआ है, जहाँ पर आपको क्लास ट्वेल्थ की हरियाणा बोर्ड के लिए 2024 के एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पेड PDF अवेलेबल करा रखी है। अगर मन करे तो परचेज कर सकते हो। CCL25 ये कोड यूज कर सकते हो ताकि आपको डिस्काउंट भी देखने को मिले। अब PDF परचेज करने का आपको ये फ़ायदा रहेगा कि आपको जो है कम क्वेश्चन पढ़ के आप ज़्यादा जो है स्कोर कर सकते हो। हमने क्वेश्चन को इस तरीके से अरेंज किया हुआ है। अब वो आपकी मर्जी है, मन करे तो परचेज कर लेना। अब देखते हैं जो मैथ का पेपर है वो किस तरीके से रहने वाला है। पहले देखते हैं डिजाइन पेपर का कि किस तरीके से कौन से टाइप के कितने क्वेश्चन आएंगे, उसके बाद देखेंगे कि कौन सा चैप्टर कितने नंबर का आएगा। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जो है यानी एक एक नंबर वाले 20 क्वेश्चन आएंगे, जिसमें 10 तो आएंगे एमसीक्यू, 4 आएंगे वन वर्ड, 4 आएंगे खालिस्तान या ट्रू फॉल्स में से कुछ भी दे सकते हैं। चांस रहेंगे 2 true false, 2 fill in the blank देंगे वो, 2 आएंगे असर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चन। अब इसमें जो है खास तौर पे थोड़ा ध्यान रखना फार्मूले का। अगर ज़्यादातर टाइम ये फॉर्मूले के बेसिस पे ही पूछते हैं असर्शन रीजन, अगर इनको पूछना रहता है। वैसे ये नए कंसेप्ट का क्वेश्चन है तो इसको अगर आपको समझना है तो आप मॉडल पेपर्स के सॉल्यूशंस देख सकते हो, वहाँ से आपको थोड़ा क्लियर हो जाएगा। अब जो है उसके अलावा 2 नंबर के जो क्वेश्चन है वो 5 क्वेश्चन आएंगे और इसमें जो है 5 very short answer type question of 2 marks, 2 number के आएंगे। 2 क्वेश्चन में आपको इंटरनल चॉइस दी जाएगी, यानी एक्स्ट्रा क्वेश्चन दिए जाएंगे। 3-3 नंबर वाले 6 क्वेश्चन आएंगे। अब 6 क्वेश्चन के अंदर यहाँ पर क्या सीन है, यहाँ पर जो है 1 question will be of high order thinking skill, यानी कि HOTS, यानी कि जिसमें आपको बहुत ज़्यादा सोचना पड़ेगा। और एक होगा C B S, C B C यानी कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन, 2 में आपको इंटरनल चॉइस देखने को मिलेगी। ये सारे जो अजीब से क्वेश्चन आप सुन रहे हो ये मॉडल पेपर में देखोगे तो समझ आएंगे, डिफिकल्ट नहीं है इतने ज़्यादा जितना नाम इनका डिफिकल्ट दिखाया जा रहा है। 5 नंबर वाले 4 क्वेश्चन मिलेंगे, 2 क्वेश्चन में आपको चॉइस देखने को मिलेगी। 4 नंबर वाले 3 क्वेश्चन मिलेंगे और ये नए क्वेश्चन है, ये भी सोर्स बेस्ड क्वेश्चन। इसमें आपको क्या मिलेगा, एक पहरा सा देंगे, बेसिक सी कुछ बातें करेंगे, उसके बिहाफ पर आपसे कुछ क्वेश्चन पूछेंगे। और कुल मिला के मैं आपको इतना बता सकता हूँ कि जो पहरा ये सोर्स बेस्ड जो क्वेश्चन जिनसे आप डरे हुए हो, ये क्वेश्चन ऊपर वाले क्वेश्चन से ईजी रहने वाले हैं। 3 सोर्स बेस्ड क्वेश्चन आएंगे, केस बेस्ड भी कह सकते हो, passage based, integrated unit of assessment, 4 marks each.
ठीक है। अलग अलग टाइप के देंगे, सोर्स बेस्ड, केस बेस्ड और इंटीग्रेटेड यूनिट। इसमें जो है कुल मिला के सारों में एक जैसा सा ही कंसेप्ट रहेगा। आपको जो है क्या करना है, उस पहरे को पढ़ना है, जैसे इंग्लिश में करते हो ना अनसीन पैसेज, वैसा सा ही रहेगा ये। उसमें जो है आपको एक पहरा दिया जाएगा जो किताब में से बना के दे देंगे कुछ भी वो लोग, उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछेंगे। और अगर देखो पहरा ना भी पता हो तब भी आप उन क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर सकते हो, अगर आपको फॉर्मूले या वो चीज़ें पता है। पहरा बस नाम बरोबर का है, ठीक है। कहीं आप इनसे डरे हुए हो कि पता नहीं किस टाइप से के जो है आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो उसके बाद में अब देखते हैं कि कौन सा चैप्टर जो है कितने नंबर का हमारा आ रहा है। अब चैप्टर का देखें, पहली जो यूनिट आपकी रिलेशन फंक्शन वाली, इसमें आपके दो चैप्टर हैं, रिलेशन फंक्शन और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन। आठ नंबर की तो ये यूनिट आएगी। एल्जेब्रा वाला जो टॉपिक है तीसरा, मैट्रिक्स इज डिटर्मिनेंट, सबसे आसान चैप्टर भी शायद यही है। तेरहवां चैप्टर, तेरह नंबर का ये आएगा। वैसे ये भी आसान है, ये वाला भी मुश्किल नहीं है। कैलकुलस वाला चैप्टर काफ़ी मतलब रुलाने वाला लगता है आपको, है ना। तो ये जो है तैंतीस नंबर का आएगा आपका एग्जाम में। Continuity and differentiability, application of derivation, integration, application of integration, differential equation. Long question पहले तो इसमें से देते थे ये लोग, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल वाले चैप्टर में से बड़ा क्वेश्चन जो आता था। अब की बार भी चांस है कि इसमें से दे दे वो लोग, तो इसके थोड़े ज़्यादा अच्छे से पढ़ के जाना, ठीक है। नेक्स्ट जो है चैप्टर देखते हैं vector and trigonometry, three dimensional geometry. इसमें आएंगे चैप्टर दस और ग्यारह, वेक्टर अलजेब्रा और थ्री डी जियोमेट्री, बारह नंबर की रहेंगे दो चैप्टर। लीनियर प्रोग्रामिंग यहाँ पे आएगी पाँच नंबर की, और प्रोबेबिलिटी का जो चैप्टर है वो तो आसान होता है, हर बार से पढ़ते आ रहे हो, नौ नंबर का आपका ये रहने वाला है। टोटल अस्सी नंबर का पेपर, बीस के असेसमेंट, सौ नंबर का आपका हो जाएगा। अब जिन्होंने हिंदी मीडियम में ले रखा है वो भी देख लो कि हिंदी मीडियम वालों के कौन कौन से चैप्टरों के क्या नाम हैं। संबंध एवं फलन, संबंध एवं ये जो हमारी इकाई है, यूनिट के नाम है, ये आपके चैप्टरों के नाम है। आपको एनसीईआरटी की जो बुक है आपके पास उसमें देखने को मिल जाएंगे ये नाम। संबंध एवं फलन, प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन आठ नंबर की है, आव्यूह और सारणिक तेरह नंबर की है, सात्य और अव अवकलनीयता, अवकलज, अवकलज के अनुप्रयोग, समाकलन, समाकलन के अनुप्रयोग, अवकलन समीकरण, ये तैंतीस नंबर के आएंगे। और ख़ास तौर पे इस पे आपको थोड़ा ध्यान रखना है, बड़ा क्वेश्चन इसमें से पूछा जा सकता है। नेक्स्ट चैप्टर देखते हैं, सदिश बीजगणित, त्रिविमीय ज्यामिति, त्रिविमीय ज्यामिति, तो ये आपका आएगा बारह नंबर का। रेखीय, रेखिक प्रोग्रामन पाँच नंबर और प्रायिकता आएगी नौ नंबर की। तो इस तरीके से आपका जो मैथ का डिजाइन है वो रहने वाला है और ये इस तरीके से आपके चैप्टरों से क्वेश्चन आने वाले हैं। I hope समझ में आ गया हो। एक चीज़ और ध्यान देना, अगर आपको पढ़ना हो, आपको तैयारी करनी हो, काफ़ी सारे स्टूडेंट बोलते हैं सर तैयारी कैसे करें, आपको मैथ के लिए सबसे बेस्ट है Old Question Paper को सोल्व कर लो। मैंने वेबसाइट C C L chapter dot com पर सारे अवेलेबल करा रखे हैं।
तो वहाँ से जो है आप Old Question Paper डाउनलोड कर लो, सबकी प्रैक्टिस कर लो 2017 से लेके 2023 तक जितने पेपर मिले आपको सारे कर लो प्रैक्टिस। चार सेट है हर बार में, तो चारों सेट सोल्व कर लो। आपको जो है ज़्यादातर क्वेश्चन उसी कंसेप्ट में मिलेंगे या सेम क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि तुम रटते फिर रहे हो इधर उधर से पता नहीं क्या क्या पढ़ लिया और पेपर कर ही नहीं रहे हो। भाई मैंने इतना देखा है मैथ का पेपर में लगभग 80 नंबर का पेपर है। अब की बार तो खैर इन्होंने अजीब अजीब से क्वेश्चन ऐड कर दिए हैं, उन क्वेश्चन को अगर हटा दो एक टाइम के लिए, बाकी के जितने क्वेश्चन हैं लगभग सारे क्वेश्चन आपको Old Question Paper से मिल जाएंगे। प्रैक्टिस पेपर से ज़्यादा फायदा नहीं होगा आपका, कहीं प्रैक्टिस पेपर के चक्कर में पड़े रहो तुम लोग। और हाँ, उसमें जो है एक चीज़ और ध्यान रखना, प्रैक्टिस पेपर से अगर करो तो सोर्स बेस्ड रीजन असर्शन वाले जो नए टाइप के जो क्वेश्चन आ रखे सिर्फ वही करना, बाकी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बोर्ड ने पाँच पाँच सैम्पल पेपर दे रखे, पता नहीं क्या चाहता है बोर्ड हमसे। Old Question Paper पे फोकस करना थोड़ा अच्छे से, वहीं से ज़्यादातर क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। I hope समझ में आ गया होगा, डाउट क्लियर हो गए होंगे। बाकी अगर टाइम मिलेगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बना देंगे हम मैथमेटिक्स के, और नहीं मिल पाए तो मैंने बता दिया है किस तरीके से आपको पढ़ना है। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, ताकि कोई भी ज़रूरी अपडेट आप के लिए हम बनाए, वीडियो बनाए तो आपको टाइम से पता लगती रहे। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।